जनपद उधम सिंह नगर के पुलभट्टा थाना क्षेत्र में एक तेज रफ्तार कार अनियंत्रित होकर भूसे से भरे ट्रक में टकरा गई, जिससे कार में सवार दो युवकों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। बता दें कि जहानाबाद पीलीभीत उत्तर प्रदेश की चेयरमैन ममता गुप्ता के पुत्र शिव गुप्ता अपने दो साथी आसिफ और अन्य दोस्त के साथ किच्छा से पीलीभीत की ओर जा रहे थे। इस दौरान उनकी फॉर्च्यूनर कार भूसी से भरे ट्रक में पीछे से टकरा गई, जिससे आसिफ और शिव गुप्ता की मौके पर दर्दनाक मौत हो गई, जबकि एक अन्य साथी शिव गुप्ता गंभीर रूप से घायल है, जिन्हें घायल अवस्था में उपचार के लिए बरेली के अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं इस हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मृतकों के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। इसी क्रम में जिले के एसपी क्राइम चंद्रशेखर घोड़के ने बताया कि हादसे में घायल युवक को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। उन्होंने कहा कि इस मामले में तहरीर आने पर मुकदमा दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। रुद्रपुर से संवाददाता मुकेश मंडल की रिपोर्ट।
देखिए, कल रात में मतलब 25 24 तारीख और 25 की इसमें 23 और 24 की सुबह में हमें सूचना मिली कि थाना किच्छा क्षेत्र में कलकत्ता फार्म जो कट है, वहाँ पे एक फॉर्चूनर कार का एक्सीडेंट हो गया है। इस सूचना के प्राप्त होने पर पुलिस फोर्स मौके पर पहुँच गया था। थानाध्यक्ष किच्छा और सीओ सितारगंज खुद मौके पर पहुँचे थे। जो इसमें तीन व्यक्ति सवार थे फॉर्चूनर कार में, उसमें जो दो व्यक्ति हैं मृत हो गए। उनको जो है तत्काल एक सौ आठ के माध्यम से हॉस्पिटल और मॉर्चुरी में भिजवाया गया। एक व्यक्ति घायल हुआ, उसको उनके परिजनों द्वारा ही बहेड़ी बरेली में ले जा चुके हैं और उनकी स्थिति जो है सामान्य बताई जा रही है। तो इसमें ये तथ्य सामने आया है, जो प्राइमरी हमने इंक्वायरी की है कि एक भूसे का ट्रक जा रहा था और उसको ये फॉर्चूनर कार पीछे से टकरा गई है और इसमें ये दो व्यक्तियों की मृत्यु और एक घायल हुए हैं। इसमें कोई तहरीर अभी तक प्राप्त नहीं हुई है, इसमें हम जांच कर रहे हैं। तहरीर प्राप्त होने के उपरांत इसमें अग्रिम विधिक कार्रवाई की जाएगी।